नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी Apni E Kaksha में स्वागत है। जैसा कि हमें पता है कि AKTU जो है online examination कराने वाला है even semester का, उसके लिए उन्होंने कई सारे निर्देश जारी कर रखे हैं। पिछला वीडियो भी हम लोगों ने जो है उनका एक डिटेल सर्कुलर था इंस्ट्रक्शन से regarding, उस पर हम लोगों ने देखा था। ये जो वीडियो है ये भी इनका एक नया सर्कुलर है जिसमें कुछ additional जानकारियां जो हैं वो दी गई हैं, तो उसको हम लोग जो है एक बार देखते हैं। जो पिछला वीडियो था, जो सर्कुलर था उनका, उसके अलावा ये कुछ additional जो है जानकारियां हैं। तो देखिए इसमें आ, कहा गया है कि उपरोक्त विषय के विषयक विश्वविद्यालय के पत्र संख्या, इन्होंने अपने पुराने पत्र के जो है रेफरेंस दिया है, दिनांक 8 जुलाई 2021 के संदर्भ में ग्रहण करने का कष्ट करें। तो ये जो है ये आपका मैं सर्कुलर दिखा रहा हूँ, ये कौन सा सर्कुलर है, सैंतालीस चालीस आठ जुलाई 2021 का। तो ये यही सर्कुलर है जिसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिटेल में देखा था। तो सेम सर्कुलर ही है, उसी को संदर्भ में दे रहे हैं और उसके आगे की बात बता रहे हैं। तो उसमें कहा है कि उक्त पत्र के क्रम में निर्धारित नियमों के अतिरिक्त, यहाँ पर ध्यान देने वाला अतिरिक्त निम्न आवश्यक नियम पालन कर, आ, पालन भी किया जाना आवश्यक है, जो कि निम्नवत हैं। जिसमें सबसे पहले बात कही गई है, देखिए online परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले परीक्षार्थी द्वारा पंजीकरण के उपरांत केवल एक बार, ध्यान देना है, केवल एक बार ही moct test दिया जाएगा। यानी कि आप एक बार पंजीकरण जब कर रहे होंगे, जैसा कि पिछले वीडियो में बताया गया था, तो आप सिर्फ एक बार ही अपना moct test दे सकते हैं। उसके बाद कहा गया कि यदि किसी छात्र का इंटरनेट अथवा किसी तकनीकी कारणवश moct test में सम्मिलित नहीं हो सका है, तो ऐसे सभी छात्र को moct test में प्रतिभाग करने हेतु परीक्षा से पूर्व एक अवसर दिया जाएगा। यानी कि अगर किसी कारण से आप नहीं कर पाए moct test, छूट गया आपका, तो आपको जो है एक और मौका दिया जाएगा पेपर से पहले। तो यहाँ बताने की कोशिश ये की गई है कि आपको जो है एक ही moct test देने को मौका मिलेगा। फिर सेकंड है आपका, online परीक्षा में प्रतिभाग करने वाले परीक्षार्थियों द्वारा प्राथमिकता पर लैपटॉप या कंप्यूटर के माध्यम से परीक्षा देने की सलाह दी जाती है। अब ये कह रहे हैं कि या तो आप लैपटॉप यूज करो या कंप्यूटर इस्तेमाल करो। उसके पीछे रीजन क्या बता रहे हैं, क्योंकि मोबाइल के माध्यम से परीक्षा देने वाले, देने पर मोबाइल फोन में मौजूद अन्य apps like WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram और भी हो सकते हैं ईटीसी के अत्यधिक नोटिफिकेशन आने के कारण छात्र छात्राओं को परीक्षा के समय व्यवधान उत्पन्न के साथ साथ आवश्यक अनावश्यक समय नष्ट होगा एवं वार्निंग मैसेज भी जनरेट होंगे। वार्निंग मैसेज जो प्रॉक्टर आपको जो देख रहा है ऑब्जर्वर, वो आपको वार्निंग मैसेज दे सकता है।
तो इसलिए जो है ये कह रहे हैं कि मोबाइल फ़ोन का ना इस्तेमाल करके आप लैपटॉप करें। अब यहाँ पे क्वेश्चन उठेगा कि अगर आपके पास जो है लैपटॉप है ही नहीं, मोबा-, मोबाइल ही है, तो ऐसे केस में आप क्या करें? तो मैं अपनी तरफ से एक सजेस्ट कर सकता हूँ आपको कि आप जिस दिन पेपर हैं उस दिन के लिए आप जो है इनको अनइंस्टॉल कर दें अपने लैप मोबाइल से, जिससे कि आपको जो है कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि ये अंतिम विकल्प है। व्हाट्सएप वगैरह भी आजकल जो है आप क्या कर सकते हो, बड़े आराम से जो है बैकअप ले सकते हो अपने जीमेल id पर और उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, और उसके बाद जो है जब पेपर आपका ख़त्म हो जाए तो फिर से आप क्या करिए, उसको इंस्टॉल कर लीजिए। ये एक विकल्प हो सकता है, आप इस तरीके से कर सकते हैं। फिर अगली बात कही गई है online परीक्षा। ध्यान रखिएगा ये मेरा सजेशन है, ये यूनिवर्सिटी ने ऐसा कुछ नहीं कहा है, मैं बस आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, मानना या ना मानना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिर देखिए थर्ड पॉइंट, online परीक्षा हेतु केवल अंतिम semester के परीक्षार्थियों को पंजीकृत हेतु पंजीकरण हेतु निर्धारित तिथि, जो कि दिनांक 12/7/2021 से 18 2021 कतिपय छात्रों द्वारा परीक्षा फॉर्म न भर पाने के दृष्टिगत परीक्षा फॉर्म भरे जाने की तिथि विस्तृत किए जाने के दृष्टिगत केवल अंतिम semester के परीक्षार्थी अब 13 से 18 तक पंजीकरण करवा सकेंगे। इसका क्या मतलब है? अभी क्या है, यूनिवर्सिटी ने डेट एक्सटेंड करी है, वो फाइन के साथ में एक्सटेंड करी है। तो वो कह रहे हैं कि पहले जो registration फाइनल ईयर वाले छात्रों को 12 से 18 तक करना था, अब वो जो है 13 से 18 के बीच में करेंगे, यानी कि 12 तारीख को जो है अब आप पंजीकरण नहीं कर सकते हैं, इस, इस बात का ध्यान रखें। फिर कहा गया है अन्य सभी छात्र जो हैं पंजीकरण उक्त पत्र के बिंदु 13 के अनुसार ही पंजीकरण करेंगे। उक्त पत्र का मतलब है कि जो पिछला इसका जस्ट ऊपर इन्होंने ये जो पत्र का रेफरेंस दिया है उसके बारे में बात कर रहे हैं। अन्य छात्र का मतलब है कि फाइनल ईयर को छोड़ के जितने first year, second year, third year के छात्र हैं। तो उक्त पत्र में देखिए बिंदु तेरह का क्या मतलब है, ये आपका पिछला पत्र है, इसका बिंदु तेरह ये है, ये है, ये है थर्टीन पॉइंट, जिसमें इन्होंने कहा था कि फाइनल ईयर जो है बारह से अठारह के बीच में करेगा और बाकी के छात्र पंद्रह से पच्चीस के बीच में करेंगे। तो अब ये इसको क्या कर रहा है कि फाइनल ईयर तेरह से अठारह के बीच में करेगा और जो बाकी के छात्र हैं वो पंद्रह से पच्चीस के बीच में ही करेंगे। इसका ये मीनिंग है, ये पॉइंट थ्री का। फिर उसके बाद कहा गया online परीक्षा हेतु सभी छात्रों का पंजीकरण निर्धारित तिथि तक किया जाना आवश्यक है। ये जरूर ध्यान रखें कि ये बहुत ही जरूरी है। यदि किसी छात्र द्वारा पंजीकरण नहीं किया जाता है तो ऐसे छात्र उक्त परीक्षा में सम्मिलित नहीं किए जा सकेंगे। यानी कि अगर आप registration अपना नहीं करते हैं तो आप जो है test नहीं दे सकते हैं, आपका पेपर नहीं होगा। ये आपको विशेष ध्यान रखना है। फिर उसके बाद कहा जा रहा है online परीक्षा हेतु छात्रों के पंजीकरण के दौरान पंजीकरण पोर्टल पर विश्वविद्यालय द्वारा दिए गए हेल्पलाइन नंबर को प्रत्येक छात्र छात्राएं द्वारा नोट किया जाना आवश्यक है या अनिवार्य है। इसका क्या मतलब है कि जब आप registration कर रहे होंगे उस समय आपको एक हेल्पलाइन नंबर डिस्प्ले होगा, उसको अपने पास कहीं पे लिख के रख लें, कॉपी में कहीं ना कहीं लिख के रख लें, फोटो वगैरह खींच के ना रखें या स्नैपशॉट। क्यों? क्योंकि मोबाइल कभी भी गड़बड़ हो सकता है, आपका फॉर्मेट हो सकता है। तो मेरा सजेशन है कहीं आप कॉपी में लिख के रखें जिससे कि वो आगे अगर कहीं आवश्यकता होती है तो उसका इस्तेमाल हो। जिससे कहा गया है कि जिससे कि किसी भी तकनीकी सहायता या समाधान के में दिए गए हेल्पलाइन का प्रयोग किया जा सके। तो ये ध्यान रखिएगा, आप जो है उस नंबर का कोई भी तकनीकी सहायता चाहिए तो उस नंबर पे वो आपको हेल्प करेंगे, तो वो आपके पास नंबर रहेगा तभी वो करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपको विशेष ध्यान रखना है। तो अगर हम पूरे सर्कुलर का मोटा मोटा सार देखें तो इसमें बताया गया है कि आपको एक बार जो है moct test देने को मौका मिलेगा, अगर आप छूट जाते हैं तो परीक्षा से पहले भी सिर्फ एक ही बार मिलेगा। फिर उसके बाद कहा गया है कि आप कोशिश करिए कि अपना लैपटॉप या कंप्यूटर का इस्तेमाल करें, मोबाइल का ना इस्तेमाल करें। उसके पीछे रीज़न क्या है कि व्हाट्सएप है, फेसबुक है, ट्विटर है, ये सब जो है आपको बार बार नोटिफिकेशन देते रहते हैं, तो वो आपको प्रॉब्लम कर सकता है। फिर उसके बाद तीसरा पॉइंट जो कहा गया था कि फाइनल ईयर तेरह से अट्ठारह के बीच में registration करेगा। और उसके बाद है कि जो छात्र अगर नहीं कर रहा है registration कोई तो वो अपने परीक्षा में नहीं बैठ सकता है, ये चीज़ है। और लास्ट है आपका एक हेल्पलाइन नंबर डिस्प्ले किया जाएगा जो कि आपको नोट डाउन जरूर कॉपी में अलग से करके रखना है। तो ये पॉइंट्स थे जो कि additional information थे आपके AKTU के द्वारा। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो जो है पसंद आई होगी, काफ़ी information मिला होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें। धन्यवाद।